Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल padhoge to badhoge। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ को नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class tenth exercise three A का पार्ट टू, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर तीन से। और अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लें। साथ ही अगर आप प्लेलिस्ट पर जाना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर प्लेलिस्ट आ रही है, वहाँ से आप प्लेलिस्ट पर पहुँच सकते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन से। लाइव बैच शाम को नौ से दस चलता है, सभी लोग टाइम से आकर ज्वाइन कर सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन में क्या कह रहा है, दो रेल पटरियां समीकरण x plus two y minus चार बराबर zero, x plus two y minus चार बराबर जीरो, समीकरण number first two x plus चार वाई माइनस बारह बराबर जीरो, ये समीकरण नंबर दो है, द्वारा निरूपित की गई है। इस स्थिति को ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए। देखिए, ज्यामितीय रूप में व्यक्त करना हमें ग्राफ बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? पहले तो समीकरण को समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो ग्राफी रूप में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखें, x plus two y minus चार बराबर जीरो है, तो यहाँ पर किसी एक चर का मान निकाल लेते हैं। x बराबर माइनस का चार उधर काहे में जाएगा, प्लस में जाएगा, और प्लस का टू वाई उधर काहे में जाएगा, माइनस का टू वाई जाएगा। अब एक सारणी बना लेते हैं।
यहाँ लिखेंगे x, यहाँ लिखेंगे y। फिर वैल्यू पुट करेंगे। Y का मान पहले हम जीरो पुट कर देते हैं। Y का मान क्या पुट कर रहे हैं, जीरो। जब y का मान हम जीरो पुट करेंगे तो x का मान चार आ जाएगा। और फिर y का मान अगर हम दो पुट कर दें तो x का मान जीरो आ जाएगा। तो हमको बिंदु प्राप्त होंगे चार कामा जीरो और जीरो कामा दो। अब यहाँ पर समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो सेकंड को ग्राफी रूप में लिखेंगे टू एक्स प्लस चार वाई माइनस बारह बराबर जीरो है। तो यहाँ से x का मान निकाल लेंगे बारह माइनस चार वाई बटे दो। सारणी बनाएंगे, यहाँ लिखेंगे x, यहाँ लिखेंगे y। y का मान जीरो पुट करेंगे। जैसे y का मान जीरो पुट किया तो x का मान छः आ गया। फिर y का मान तीन पुट करेंगे और जैसे ही y का मान तीन पुट किया तो बारह में से बारह चले गए जीरो। तो हमारे पास बिंदु प्राप्त हुए हमको छः कामा जीरो और जीरो कामा तीन। यहाँ तक बताएं कोई समस्या हो तो। ठीक है, कोई समस्या नहीं है। अब हम क्या करेंगे, ग्राफ खींचेंगे। बिंदु हमारे पास हैं, ग्राफ खींचकर इनको बना लेंगे।
ये रेड ले लेते हैं। सबसे पहले वाई अक्ष खींच लेंगे हम लोग, एक एक्स अक्ष खींच लेंगे। ये एक्स अक्ष है, एक्स डैश है, वाई है, वाई डैश है। सबसे पहला बिंदु चलेंगे चार कामा जीरो, तो एक्स पर चले चार, एक दो तीन चार, वाई पर चले जीरो, ये बिंदु मिल गया। फिर दूसरा बिंदु है जीरो कामा दो, एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले दो, एक दो, ये बिंदु मिल गया। अब इन दोनों बिंदुओं से एक रेखा खींच लेंगे हम लोग, ये ठीक है। अब एक दूसरी रेखा खींचेंगे जिसका निर्देशांक क्या है, छः कामा जीरो और जीरो कामा तीन। तो पहले छः कामा जीरो बनाते हैं। एक्स पर चले छः, वाई पर चले जीरो, तो चार तो ये है, पाँच छः, ये मिल गया। और यहाँ पर दूसरा बिंदु है जीरो कामा तीन, एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले तीन, एक दो तीन, ये आ गया। क्लियर है? तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक अन्य रेखा खींच लेंगे इस प्रकार से, ये रही। तो ये दो रेखाएं हम लोगों ने यहाँ पर खींच ली हैं। क्लियर है? जो पहली रेखा है उसका समीकरण है x plus two y minus चार बराबर जीरो, और जो दूरी दूसरी रेखा है उसका समीकरण है टू एक्स प्लस चार वाई माइनस बारह बराबर जीरो। तो इस तरीके से हम लोग इसको बना सकते हैं। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर चार के फर्स्ट पार्ट पर। पांच पेंसिल और सात कलमों का मूल्य पचास है, जबकि सात पेंसिल और पांच कलमों का मूल्य छियालीस है। एक पेंसिल का मूल्य तथा एक कलम का मूल्य ग्राफी विधि से हल कीजिए। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर माना
बारिश होने वाली है, बारिश होने वाली है।
एक पेंसिल का मूल्य बराबर एक्स रुपए तथा कलम का मूल्य वाई रुपए। प्रश्नानुसार प्रथम शर्त क्या कह रहा है, पांच पेंसिल और सात कलमों का मूल्य पचास है। तो पांच पेंसिल यानी पाँच गुणे पेंसिल का मूल्य एक्स है प्लस सात कलम सात गुणे वाई बराबर पचास। तो आंसर आ जाएगा पचास एक्स सॉरी पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। ये बन गया समीकरण नंबर फर्स्ट। अब आ जाते हैं द्वितीय शर्त पर। द्वितीय शर्त में क्या कह रहा है, सात पेंसिल तथा पांच कलमों का मूल्य छियालीस है। तो सात गुणे एक्स प्लस पाँच गुणे वाई बराबर छियालीस।
सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस। समीकरण नंबर दो क्लियर है। अब देखिए ये दो समीकरण बना लिए हैं, हमें इनको ग्राफी विधि से हल करना है। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो ग्राफी रूप में लिखेंगे पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। वाई का मान निकाल लेते हैं, पचास माइनस पाँच एक्स बटे सात। सारणी तैयार करेंगे एक, यहाँ लिखा x, यहाँ लिखा y। तो x का मान कुछ ऐसा रखो कि वो सात से कटे ज़रूर, पूरी संख्या जो भी बने। तो x का मान अगर आप यहाँ पर जीरो रख दोगे तो पचास सात से कटता नहीं है। x का मान एक रखोगे तो पैंतालीस वो भी सात से नहीं कटेगा, दो रखोगे वो भी सात से नहीं कटेगा, तीन रखोगे तो पाँच तिया पंद्रह, पचास में से पंद्रह गए पैंतीस और सात से कट जाएगा। तो x का मान हम तीन रखेंगे। कुछ इसी प्रकार से क्वेश्चन आपको लगाना है। x का मान तीन रख दिया और जब आप x का मान तीन रखा तो y का मान पाँच आ गया। क्लियर। अब यहाँ पर आगे मान रखेंगे। अगर हम तीन रख चुके हैं, अब हम माइनस में अगर जाएं तो x का मान माइनस एक में भी नहीं मिलेगा। अगर हम चार रख दें, x का मान माइनस चार रख दें तो पाँच चक्कू बीस हो जाएगा, पचास बीस सत्तर हो जाएगा। तो माइनस चार रख दिया x का मान, तो x का मान माइनस चार रखा तो पचास और बीस सत्तर हो गया, सात से काटेंगे दस आ गया। तो हमको बिंदु क्या मिल जाएगा, बिंदु मिल गए तीन कामा पाँच और माइनस चार कामा दस। अब देखिए समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो ग्राफी रूप में कैसे लिखेंगे, सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस, वाई बराबर छियालीस माइनस सात एक्स बटे पाँच। सारणी तैयार करेंगे। x का मान यहाँ पर ऐसा रखेंगे कि जो बचे वैल्यू वो पाँच से कटे, सात एक कम सात नहीं, सात दूनी चौदह वो भी नहीं रख सकते, सात तिया इक्कीस रख सकते हैं। तो x का मान तीन रख देंगे और जैसे x का मान हमने तीन रखा इक्कीस, तो छियालीस में से इक्कीस चले गए पच्चीस और पाँच से कटेगा पाँच, y का मान पाँच आ जाएगा। अब आगे आ, हम माइनस की वैल्यू लेंगे यहाँ पर, तो माइनस में हम कितना ले लें, तो सात दूनी चौदह, ठीक है, माइनस का दो ले लें, अगर माइनस का दो ले लेंगे तो सात दूनी चौदह हो जाएगा, ठीक है, और प्लस का चौदह माइनस चौदह और आगे माइनस लगा हुआ तो प्लस चौदह, छियालीस प्लस चौदह कितना हो जाएगा साठ, बारह पंचे साठ। तो यहाँ पर जो बिंदु तैयार हुए हैं वो तैयार हुए हैं तीन कॉमा पाँच और माइनस दो कॉमा बारह। चल देंगे, ग्राफ तैयार कर लेते हैं अपना।
ये वाई अक्ष खींच लिया, ये एक्स अक्ष खींच लिया, ये एक्स, ये एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश। पहला बिंदु है तीन कामा पाँच, एक्स पर चले तीन, एक दो तीन, वाई पर चले पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ये आ गया तीन कामा पाँच। दूसरा बिंदु है एक्स पर चले माइनस दस, वाई पर चले दस। बिंदु छोटे कर लीजिए ताकि बिंदु छोटे कर रहे हैं हम लोग। एक दो तीन, और एक्स पर चले तीन, वाई पर चले पाँच, एक दो तीन चार पाँच, और एक्स पर चले माइनस चार, वाई पर चले दस, एक दो तीन चार, एक्स पर चले माइनस चार और वाई पर चले दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। ये पहली रेखा बन गई। अब दूसरी रेखा बनाने जा रहे हैं। बिंदु क्या है हमारे पास? बिंदु है तीन कामा पाँच, तो x पर चले तीन, y पर चले पाँच, वो तो हमारे पास बिंदु है ही ये वाला। और दूसरा बिंदु है x पर y, x पर चले माइनस दो और y पर चले बारह, तो x पर चले माइनस दो, y पर चले ये दस पहुंच गए, ये दस था, ये ग्यारह है और ये बारह। तो यहाँ से और यहाँ से जाना है, तो इसकी भी एक रेखा खींच लेते हैं। ये देखिए, ठीक, ये तो ये दो रेखाएं हमने यहाँ पर खींच ली है। दोनों रेखाएं जो खींची हैं वो एक दूसरे को कहाँ पर काट रही हैं? इस बिंदु पर काट रही हैं जिसका निर्देशांक है तीन कामा पाँच। तो यही इसका हल हो गया। लिख देंगे अतः x बराबर तीन और y बराबर पाँच, ये आंसर हो गया। क्लियर है? उम्मीद करते हैं कि जो भी आपको बताया गया होगा बड़ी अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। चौथे के फर्स्ट पार्ट पर सॉरी सेकंड पार्ट पर फर्स्ट पार्ट कंप्लीट करवा चुके हैं। क्या कह रहा है? कक्षा दस के दस विद्यार्थियों ने गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है तो प्रतियोगिता में भाग लेने वाले लड़कों तथा लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेंगे, माना प्रतियोगिता में भाग लेने वाले लड़कों की संख्या बराबर x तथा प्रतियोगिता में भाग लेने वाले वाली लड़कियों की संख्या बराबर y। ठीक है। प्रश्नानुसार प्रथम शर्त, प्रश्नानुसार प्रथम शर्त। अब प्रथम शर्त में कह रहा है कक्षा दस के दस विद्यार्थियों ने गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया है। तो लड़के कितने हैं? लड़के हैं x और लड़कियां कितनी हैं? y। तो x plus Y का मान कितना आ गया? दस, क्योंकि दस बच्चे गए हैं तो x plus Y बराबर दस। द्वितीय शर्त में आ जाते हैं, यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो, किसकी संख्या अधिक है? यदि लड़कियों की संख्या लड़कों से चार अधिक हो तो लड़कियां हैं कितनी? ये लिख दिया लड़के और ये लिख दिया लड़कियां। तो लड़के लिखे हैं हमने x और लड़कियां लिखी हैं y, और अधिक कौन है? यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, लड़कियां चार अधिक हैं, तो अगर हम लड़कों को चार अधिक कर दें तो दोनों बराबर हो जाएंगे। तो x plus चार बराबर y, y बराबर x plus चार, समीकरण नंबर सेकंड। ये हम या करके लिख सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं और y का मान समीकरण फर्स्ट में रखने के पर, क्योंकि यहाँ पर ये कतई नहीं कह रहा है कि इसको ग्राफ विधि से हल करना है, चाहे जैसे भी आप हल कर सकते हैं। तो लिखेंगे y का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, तो देखिए कैसे रखेंगे। y का मान है x plus चार, यहाँ रख देंगे x plus x plus चार बराबर दस, x x क्या हो जाएगा? टू एक्स बराबर दस माइनस चार, टू एक्स बराबर दस में से चार गए छः, और x बराबर x बराबर छः बटे दो, दो से कट जाएगा तीन आ जाएगा, तो x का मान कितना आ जाएगा? तीन। अब x का मान समीकरण सेकंड में रखने पर, तो x का मान समीकरण सेकंड में रखेंगे तो क्या हो जाएगा? y बराबर तीन प्लस चार, y का मान सात आ जाएगा। क्लियर है? लिख देंगे अतः लड़कों की संख्या तीन, लड़कियों की संख्या सात। तो इस तरीके से हम लोग चौथे का सेकंड पार्ट लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ जाएंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच पर, लेकिन उससे पहले हम लोग कॉन्सेप्ट सीखेंगे। चलिए, कॉन्सेप्ट क्या है? यदि दो रेखाएं जो हम लोगों ने पढ़ ली थी, कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट है यदि दो रेखाएं हैं और उन दोनों रेखाओं में यदि दे रखा है ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू आ जाता है, यदि उन दो रेखाओं में ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू आ जाता है तो रेखाएं कैसी होती हैं? रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं, अर्थात अद्वितीय हल होता है। दूसरा, यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू हो तो रेखाएं समांतर होती हैं, अर्थात कोई हल नहीं। तीसरा, यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू तो रेखाएं कैसी होती हैं? संपाती होती हैं, अर्थात अनेक अनंत हल होते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, विधिवत हमने आपको पढ़ाया था, चित्र बनाकर समझाया था। अगर आपने इंट्रो की क्लास नहीं ली है तो इंट्रो की क्लास ज़रूर ले लें। पहली क्लास चैप्टर नंबर थ्री का पहला वीडियो आप देख लें, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, वहाँ पर पहुँच के आप ये चीज़ें सीख सकते हैं। उसके बगैर फिर आपको मज़ा नहीं आएगा। और साथ में आपको ये भी बता देते हैं, जो रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं उनको हम लोग संगत बोलते हैं। ये संगत रेखाएं होती हैं। समांतर रेखाएं असंगत होती हैं और संपाती रेखाएं भी संगत होती हैं। तो ये भी आप तैयार कर लीजिएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट पर हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच के पार्ट को लगाने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का पहला पार्ट, रेखाएं दे रखी हैं पाँच एक्स माइनस चार वाई प्लस आठ बराबर जीरो, सात एक्स प्लस छः वाई माइनस नौ बराबर जीरो। समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो। समीकरण एक और दो दिया गया है हमको, और हमसे क्या कह रहा है बताइए, रेखाएं कैसी हैं, प्रतिच्छेद करती हैं, समांतर हैं अथवा संपाती हैं। तो समीकरण एक से हम ए वन का मान निकाल लेंगे पाँच, बी वन का मान माइनस चार, सी वन का मान आठ, ए टू का मान सात, बी टू का मान छः और सी टू का मान माइनस नौ। क्लियर है? अब लिखेंगे कि ए वन बटे ए टू चेक करने जा रहे हैं हम। ए वन बटे ए टू, ए वन का मान पाँच है और ए टू का मान सात है।
बी वन बटे बी टू माइनस चार बटे छः है, दो दूनी चार, दो तिया छः, माइनस दो बटे तीन। सी वन बटे सी टू है आठ बटे माइनस नौ, जो ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ सबसे पहले हम ए वन और ए टू की ही ए वन बटे ए टू की तुलना बी वन बटे बी टू से ही करेंगे। जब ये हमको बराबर मिल जाएंगे तब सी वन सी टू पर चलेंगे। बहुत बात ध्यान से सुन लीजिएगा। तो हम क्या कहेंगे, चूँकि ए वन बटे A two not equal to है बी वन बटे बी टू। अब आपके मन में तुरंत एक बात आएगी, सी वन बटे सी टू पर क्यों नहीं गए? क्योंकि ये दोनों not equal to मिल गए। अगर ये इक्वल मिल जाएंगे तब हम सी वन सी टू पर जाएंगे। तो लिख देंगे चूंकि ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू, इसलिए रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं। क्लियर? तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। चलिए चल देते हैं थर्ड सेकंड पार्ट पर और चेक कर लेते हैं वहाँ पर जो दो रेखाएं दे रखी हैं वो कैसी हैं। Nine x plus three y plus twelve equal to zero, eighteen y eighteen x plus six y twenty four equal to zero. अब यहाँ ए वन का मान निकाल लीजिए। ए वन का मान नौ, बी वन का मान तीन, सी वन का मान बारह, ए टू का मान अठारह, बी टू का मान छः और सी टू का मान चौबीस। अब क्या करेंगे, ये लिखने के बाद हम चेक करेंगे तो ए वन बटे ए टू चेक करेंगे। ए वन का मान है नौ, ए टू का मान है अठारह, नौ एक कम नौ, नौ दूनी अठारह, बी वन बटे बी टू का मान चेक करेंगे तीन बटे छः, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः। सी वन बटे सी टू बारह बटे चौबीस, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, एक बटे दो आ गया। यहाँ तक क्लियर है। अब लिख देंगे चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, इसलिए रेखाएं संपाती हैं। ठीक है, संपाती को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, रेखाएं संपाती हैं। क्या क्लियर है? थर्ड पार्ट को इसको देख लेते हैं। रेखा है two x minus y plus nine equal to zero, six x minus three y plus ten equal to zero. ये समीकरण फर्स्ट है, ये समीकरण सेकंड है। अब देखिए, अब यहाँ से ए वन का मान दो, बी वन का मान माइनस एक, ये x का गुणांक ए वन होता है, y का गुणांक बी वन पहले समीकरण में, और अचर पद सी वन नौ। दूसरे समीकरण में x का गुणांक ए टू, वाई का गुणांक बी टू, अचर पद सी टू। तो ए वन बटे ए टू दो बटे छः, एक बटे तीन।
बी वन बटे बी टू माइनस एक बटे माइनस तीन, माइनस से माइनस कट गया एक बटे तीन, और सी वन बटे सी टू नौ बटे दस, तो जो नौ बटे दस ही रहेगा। अब लिख देंगे चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू, इसलिए रेखाएं कैसी हैं, समांतर हैं। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर छः में चार चार पार्ट दिए गए हैं, उनको देख लेते हैं। चलिए देखिए, हम लोग सीख रहे हैं क्वेश्चन नंबर छठे का पहला पार्ट। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर छठे के पहले पार्ट में, निम्नलिखित समीकरण के युग्मों में से कौन से संग, युग्म संगत हैं और असंगत। ठीक है, यदि संगत हैं तो ग्राफी विधि से हल कीजिए। पहला पार्ट हम देखने जा रहे हैं। लिखा हुआ हमारे पास x plus Y बराबर पाँच और लिखा हुआ है two x plus two y बराबर दस। क्या करेंगे, इस पाँच को इधर ले आएंगे, x plus Y minus पाँच बराबर जीरो, समीकरण नंबर फर्स्ट, और two x plus two y minus दस बराबर जीरो, समीकरण नंबर सेकंड। ए वन का मान एक है, बी वन का मान एक है, सी वन का मान माइनस पाँच है, ए टू का मान दो है, बी टू का मान दो है और सी टू का मान माइनस दस है। यहाँ तक क्लियर है। अब लिखेंगे ए वन बटे ए टू बराबर ए वन बटे ए टू बराबर एक बटे दो, बी वन बटे बी टू एक बटे दो और सी वन बटे सी टू बराबर माइनस पाँच बटे माइनस दस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक बटे दो। तो अब लिखेंगे चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, इसलिए रेखाएं संपाती हैं, अतः संगत रेखाएं हैं। क्लियर है? अब देखिए ध्यान से, अगर ये संगत हैं तो हमें ग्राफी विधि से हल करना है। तो लिखेंगे समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में बदलने पर, समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर, समीकरण फर्स्ट है क्या हमारे पास, x plus Y बराबर पाँच है, उधर भेज देंगे तो y बराबर पाँच माइनस x, सारणी बना देंगे। सारणी क्या तैयार होगी हमारी, ये x है ये y है। x का मान अगर जीरो रख दें तो y का मान पाँच और x का मान पाँच रख दें तो y का मान जीरो। तो बिंदु हमारे मिलेंगे जीरो कामा पाँच और पाँच कामा जीरो। समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो चलिए समीकरण सेकंड देख लेते हैं। पहले था क्या, चार two x plus two y बराबर दस, Two x plus two y बराबर दस, तो y बराबर आ जाएगा दस minus two x upon two, दस minus two x upon two. अब क्या चाहिए हमें? सारणी। तो सारणी बना लेंगे, ये x ये y। x का मान अगर हम जीरो पुट कर दें तो y का मान पाँच आ जाएगा, और x का मान अगर हम पाँच पुट कर दें तो y का मान जीरो आ जाएगा। तो हमारे बिंदु तैयार होंगे जीरो कॉमा पाँच और पाँच कॉमा जीरो। बिल्कुल सेम वही बिंदु हमको प्राप्त हुए हैं। तो इन दोनों बिंदुओं से हम क्या करेंगे, अपना ग्राफ खींच देंगे। तो ये रहा हमारा x अक्ष और y अक्ष, x x dash y y dash. ये हमारा ग्राफ है और इस पर हमें बिंदु चलना है जीरो कामा पाँच, एक्स पर चलना है जीरो, वाई पर चलना है पाँच। तो एक दो तीन चार पाँच, और फिर हमको चलना है एक्स पर पाँच वाई पर जीरो। एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब हम यहाँ पर रेखा खींच देते हैं, ठीक है। तो ये रेखा हमारी बन गई और दूसरी रेखा जब हम खींचेंगे तो वो भी रेखा इसी के ऊपर से जाएगी।
तो जब दो रेखाएं एक ही के ऊपर एक के ऊपर एक जाएंगी, क्योंकि दोनों के बिंदु कैसे हैं, सेम टू सेम है, और जब दोनों के बिंदु सेम टू सेम हैं तो वो एक दूसरे के ऊपर जाएगी, तो इसके अनंत हल होंगे। तो इसको हम लोग इसका उत्तर नहीं बता सकते हैं, केवल हम ग्राफ खींच सकते हैं। तो इसके उत्तर अगर हम बात करें तो कई बिंदु आ जाएंगे, अनंत बिंदु आ जाएंगे, अनेक बिंदु आ जाएंगे, क्योंकि रेखाएं कैसी हैं, संपाती हैं। क्लियर है? तो इसी रेखा का समीकरण हमारे पास x plus Y बराबर पाँच और two x plus two y बराबर दस। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चल देंगे इसी के सेकंड पार्ट पर। सेकंड पार्ट में रेखाएं क्या दे रखी हैं, x minus Y बराबर आठ comma three x minus three y बराबर सोलह। तो यहाँ पर हम ये प्रश्न में हमको दे रखा, तो हम इसको समीकरण बनाएंगे x minus Y minus आठ बराबर zero, three x minus three y minus सोलह बराबर जीरो। अब देखिए, अब देखो यहाँ पर ए वन ए टू पता करते हैं संगत है भी कि नहीं है। तो ए वन का मान कितना है एक, बी वन का मान माइनस एक, सी वन का मान माइनस आठ, ए टू का मान तीन, बी टू का मान माइनस तीन और सी टू का मान माइनस सोलह। अब देखिए तो ए वन बटे ए टू बराबर एक बटे तीन, बी वन बटे बी टू बराबर माइनस एक बटे माइनस तीन, माइनस से माइनस कट जाएगा, एक बटे तीन हो जाएगा। सी वन बटे सी टू बराबर माइनस आठ बटे माइनस सोलह, एक बटे दो। तो अब लिख देंगे चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू, इसलिए रेखाएं समांतर हैं, अतः असंगत रेखाएं हैं। और असंगत है तो हमें वहाँ पर ग्राफ बनाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए चलेंगे इसके थर्ड पार्ट पर। थर्ड पार्ट में क्या कह रहा है, two x plus y minus छः बराबर जीरो, ये समीकरण फर्स्ट है। Four x minus two y minus चार बराबर जीरो, ये समीकरण सेकंड है। अब यहाँ पर देखिए ए वन ए गुणांकों को देख लेते हैं। ए वन का मान दो है, बी वन का मान एक है, सी वन का मान माइनस छः है, ए टू का मान चार है, बी टू का मान माइनस दो है और सी टू का मान माइनस चार है। तो ए वन बटे ए टू बराबर दो बटे चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, बी वन बटे बी टू बराबर एक बटे माइनस दो माइनस एक बटे दो और सी वन बटे सी टू बराबर माइनस छः बटे माइनस चार, दो तिया दो दूनी तीन बटे दो। चूँकि ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू, इसलिए रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं। ठीक है, और जब रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं अतः संगत रेखाएं हैं। और जैसे ही संगत है तो तुरंत लिखेंगे समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिख देंगे तो क्या बन जाएगा, बहुत ध्यान से देखें। फर्स्ट है क्या, two x plus y minus छः बराबर जीरो, वाई का मान निकालेंगे माइनस छः माइनस टू एक्स, माइनस का छः उधर जाएगा प्लस में जाएगा और टू एक्स उधर माइनस में जाएगा। अब बना लेंगे सारणी, ये x है ये y है। x का मान अगर जीरो रख देंगे तो y का मान छः, और x का मान अगर हम यहाँ पर तीन रखें तो y का मान जीरो। तो बिंदु क्या तैयार होंगे, जीरो कॉमा छः और तीन कॉमा जीरो। समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर सेकंड है क्या, four x minus two y minus चार बराबर जीरो, तो माइनस का टू वाई बराबर चार माइनस चार एक्स, वाई बराबर चार माइनस चार एक्स बटे माइनस का दो। सारणी तैयार कर लेंगे। एक्स वाई, एक्स का मान जीरो रखेंगे तो y का मान माइनस दो और x का मान एक रख दें तो y का मान जीरो, तो हमको बिंदु क्या प्राप्त होंगे, जीरो कॉमा माइनस दो और एक कॉमा जीरो। यहाँ तक क्लियर है। अब क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ग्राफ अपना बना लेते हैं। Y, y dash, x dash, x। अब पहला बिंदु चलेंगे जीरो कॉमा छः, एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये बिंदु हमको मिल गया। और एक्स पर चले तीन, वाई पर चले जीरो, एक दो तीन, ये बिंदु मिल गया। ठीक है। अब ये पहली रेखा खिंच गई। दूसरी रेखा खींचने के लिए बिंदु हमारे पास है जीरो कॉमा माइनस दो, यानी एक्स पर चलेंगे जीरो, वाई पर चलेंगे माइनस दो, एक दो, ये बिंदु आ गया। और एक कॉमा जीरो, एक्स पर चलेंगे एक, वाई पर चलेंगे जीरो, तो ये बिंदु आ गया। अब इन दोनों से रेखा खींच लेंगे एक। अब देखिए इसको सही से रेखा आगे बढ़ा लेते हैं। ये अब आगे बढ़ जाएंगे हम लोग और समझेंगे। ये हमारे पास दोनों रेखाएं बन गई हैं। पहली रेखा जो हमने बनाई है उसका समीकरण क्या है लिख देते हैं, two x plus y minus छः बराबर zero, two x plus y minus छः बराबर जीरो। और जो दूसरी रेखा खींची है उसका समीकरण लिख देते हैं four x minus two y minus चार बराबर जीरो। तो ये दोनों रेखाएं हम लोगों ने खींच ली और ये हमारा आ गया। अब क्योंकि कह रहा है कि इसको ग्राफी विधि से हल करिए, तो हमें इसका मान भी चाहिए होगा। और जब आप क्वेश्चन में देखेंगे कि कहाँ पर काट रहा है, तो इस बिंदु पर काट रहा है। और यही क्वेश्चन जब आप ग्राफ पेपर पर बनाएंगे तो आपको ये एक्यूरेट बिंदु दिखाई देगा कि कहाँ जा रहा है। ठीक है, क्योंकि ये ग्राफ पेपर पर तो मैंने बनाया नहीं है, तो वहाँ से आपको बिंदु दिख जाएगा ग्राफ पेपर पे, और वो बिंदु होगा दो कॉमा दो। ठीक है, यही इसका हल होगा। अतः x बराबर दो और y बराबर दो, ये इसका हल है। ठीक है, क्लियर है। चलिए हम लोग चल देते हैं प्रश्न नंबर चार पर। प्रश्न नंबर छः के चौथे पार्ट पर, जो क्या दे रखा है, two x minus two y minus दो बराबर zero, four x minus four y minus पाँच बराबर जीरो। समीकरण फर्स्ट, समीकरण सेकंड। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर ए वन का मान दो, बी वन का मान माइनस दो और सी वन का मान माइनस दो, ए टू का मान चार, बी टू का मान माइनस चार, सी टू का मान माइनस पाँच।
तो ए वन बटे ए टू चेक कर लेंगे, कितना है दो बटे चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, अर्थात एक बटे दो। बी वन बटे बी टू देख लेंगे, बी वन का मान माइनस दो, बी टू का मान माइनस चार, माइनस माइनस कट गया, दो एकम दो, दो दूनी चार, एक बटे दो। सी वन बटे सी टू बराबर माइनस दो बटे माइनस पाँच, माइनस से माइनस कट गया, दो बटे पाँच। अब देखिए चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू, इसलिए रेखाएं समांतर हैं, इसलिए रेखाएं समांतर हैं, अतः असंगत रेखाएं हैं। और जब रेखा असंगत हैं तो उनको हम हल नहीं करेंगे, यहीं पर छोड़ देंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सात का पहला पार्ट क्या कह रहा है कि A one A two B one B two C one C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित समीकरणों के युग्म संगत हैं या असंगत। तो समीकरण एक क्या दे रखा है यहाँ पर, three x plus two y बराबर पाँच और two x minus three y बराबर सात। तो मानक रूप में लिखेंगे three x plus two y minus पाँच बराबर जीरो, समीकरण नंबर एक। Two x minus three y minus सात बराबर जीरो, समीकरण नंबर दो। यहाँ से हम A one A two sorry A one B one C one A two B two C two पता कर लेंगे। तो ए वन का मान है तीन, बी वन का मान है दो और सी वन का मान है माइनस पाँच, ए टू का मान है दो, बी टू का मान है माइनस तीन और सी टू का मान है माइनस सात। अब A one A two B one B two C one C two हमें पता चल गया है। तो संगत असंगत बताने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, लिखेंगे ए वन बटे ए टू बराबर तीन बटे दो, बी वन बटे बी टू बराबर दो बटे माइनस तीन और सी वन बटे सी टू बराबर माइनस पाँच बटे माइनस सात, माइनस से माइनस कट गया तो पाँच बटे सात। अब हम लिख देंगे चूँकि ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू, इसलिए रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं, अतः संगत रेखाएं हैं। चलेंगे इसके सेकंड पार्ट पर। क्या दे रखा है, two x minus three y बराबर आठ, चार एक्स माइनस छः वाई बराबर नौ, टू एक्स माइनस तीन वाई माइनस आठ बराबर जीरो, समीकरण नंबर फर्स्ट, चार एक्स माइनस छः वाई माइनस नौ बराबर जीरो, समीकरण नंबर सेकंड। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, ए वन का मान दो, बी वन का मान माइनस तीन, सी वन का मान माइनस आठ, ए टू का मान चार, बी टू का मान माइनस छः और सी टू का मान माइनस नौ। अब यहाँ पर हम लोग ए वन बटे ए टू दो बटे चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, अर्थात एक बटे दो। बी वन बटे बी टू माइनस तीन बटे माइनस छः, माइनस से माइनस कट गया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक बटे दो। सी वन बटे सी टू माइनस आठ बटे माइनस नौ, माइनस से माइनस कट गया, आठ बटे नौ। क्लियर है? तो ये हमने वैल्यू यहाँ पर निकाल ली। अब यहाँ पर देखिए आप बता सकते हैं कि ए वन बटे ए टू लिखेंगे, चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू, इसलिए रेखाएं कैसी हो गई? समांतर हैं, समांतर हैं, अतः ये असंगत रेखाएं हैं। क्लियर? इसके थर्ड पार्ट पर चल देते हैं। तीन बटे दो एक्स पाँच बटे तीन वाई बराबर सात, नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर चौदह। तो तीन बटे दो एक्स माइनस पाँच बटे तीन वाई माइनस सात बराबर जीरो, ये समीकरण फर्स्ट, और नौ एक्स माइनस दस वाई माइनस चौदह बराबर जीरो, ये समीकरण नंबर सेकंड। अब हम क्या करेंगे, देखिए A one A two B one B two हम पता कर लेंगे यहाँ पर। तो ए वन का मान तीन बटे दो, बी वन का मान माइनस पाँच बटे तीन, सी वन का मान माइनस सात, ए टू का मान नौ, बी टू का मान माइनस दस और सी टू का मान माइनस चौदह। अब ए वन बटे ए टू पता कर लेते हैं। तीन बटे दो बटे नौ, तो तीन बटे दो बटे नौ, जब ऊपर डबल बटे होता है तो हम उसकी टांग खींच लेते हैं तो दो नीचे आ जाएगा। तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, एक बटे छः। बी वन बटे बी टू माइनस पाँच बटे तीन माइनस दस, माइनस से माइनस कट गया, पाँच बटे माइनस तीन, और सॉरी माइनस तीन नहीं, मतलब पाँच बटे तीन गुणे दस, पाँच दूनी दस, तो आ गया ये एक बटे छः। माइनस सात बटे माइनस चौदह, माइनस माइनस कट गया, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, एक बटे दो। चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू, इसलिए रेखाएं समांतर हैं, अतः ये असंगत रेखाएं हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में किसी किसी बुक में यहाँ पर प्लस दिया गया हुआ है, तो जब आप प्लस से लगाएंगे तो भी क्वेश्चन लग जाएगा। अगर प्लस दिया गया हुआ है तो ये रेखाएं संगत हो जाएंगी, तो वो आप अपने आप कर लीजिएगा, ठीक है। चौथे पार्ट पर चल देते हैं। पाँच एक्स माइनस तीन वाई बराबर ग्यारह और माइनस दस एक्स प्लस छः वाई बराबर माइनस का बाईस। पाँच एक्स माइनस का तीन वाई माइनस ग्यारह बराबर जीरो, समीकरण नंबर फर्स्ट।
माइनस दस एक्स प्लस छः वाई प्लस का बाईस बराबर जीरो, समीकरण नंबर सेकेंड। अब देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ए वन का मान पाँच, बी वन का मान माइनस तीन, सी वन का मान माइनस ग्यारह, ए टू का मान माइनस दस, बी टू का मान छः, सी टू का मान बाईस। ए वन बटे ए टू निकालेंगे, पाँच बटे माइनस दस, एक बटे माइनस दो। बी वन बटे बी टू माइनस तीन बटे छः, तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, माइनस का एक बटे दो। सी वन बटे सी टू माइनस का ग्यारह बटे बाईस माइनस का एक बटे दो। ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, इसलिए रेखाएं संपाती हैं, अतः ये संगत रेखाएं हैं। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। चलिए चल देते हैं प्रश्न नंबर आठ पर। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक तथा अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है, बाग की विमाएं ज्ञात करें। तो यहाँ पर मानेंगे, माना आयताकार बाग की चौड़ाई बराबर एक्स मीटर, तो आयताकार बाग की लंबाई कितनी हो जाएगी? Y metre. अब प्रश्नानुसार प्रथम शर्त, प्रथम शर्त में कह रहा है कि जो लंबाई है वो चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो चौड़ाई है x और लंबाई है y, तो जो लंबाई है वो चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो अगर हम चौड़ाई में चार ऐड कर दें तो वो लंबाई के बराबर हो जाएगा, यानी y बराबर x plus चार। समीकरण नंबर फर्स्ट। द्वितीय शर्त, द्वितीय शर्त में अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर, अर्ध परिमाप छत्तीस, तो दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई x plus Y, और चूंकि अर्ध परिमाप है तो बटे में दो लगा दिया, बराबर छत्तीस। दो से दो काट गया तो y की वैल्यू पुट कर देंगे, तो x plus y की वैल्यू x plus चार है बराबर छत्तीस, टू एक्स बराबर छत्तीस माइनस चार, टू एक्स बराबर बत्तीस, x बराबर सोलह, दो से कट गया सोलह बार। x का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, तो फर्स्ट में रख रहे हैं तो y बराबर x plus चार, x का मान सोलह है तो y बराबर सोलह प्लस चार बीस। अतः बाग की चौड़ाई बराबर सोलह मीटर और लंबाई बराबर बीस मीटर। क्या क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि बढ़िया से समझ में आ गया होगा। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नौ में, रैखिक समीकरण दे रखा है two x plus three y minus आठ बराबर जीरो। दो चरों में एक ऐसी और रैखिक समीकरण लिखिए ताकि प्राप्त युग्म का ज्यामितीय निरूपण जैसा कि नंबर एक प्रतिच्छेद करती रेखाएं हों। तो नंबर एक में क्या कह रहा है, प्रतिच्छेद रेखाएं हों। तो तुरंत हम यहाँ पर प्रतिबंध लिख देंगे, ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू। अब इस प्रतिबंध की सहायता से इसको हल कर देंगे। तो अगर हम यहाँ पर टू एक्स है, दो से गुणा करके यहाँ लिख देते हैं चार एक्स। अब आप कहेंगे दो कहाँ से लिया, कहीं से भी कोई भी नंबर आप लेकर आ सकते हैं और यहाँ गुणा कर सकते हैं। तो जब आपने यहाँ पर दो से गुणा कर दी तो क्या बन गया, चार एक्स बन गया। और वो साफ साफ कह रहा है कि ए वन ए टू का जो अनुपात है वो बी वन बी टू के अनुपात के बराबर नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो। तो जब दो से गुणा कर चुके हो तो वाई में दो से गुणा नहीं करनी है, बाकी किसी से भी कर दीजिए, तीन से कर दीजिए, तीन वाई, आठ को ऐसे लिखा रहने दीजिए बराबर जीरो। तो ये प्रतिच्छेद रेखाएं हैं, ग्राफ बनाकर आप चेक भी कर सकते हैं। दूसरा ये ट्रिक है, इस प्रतिबंध से हम लोग इसको निकालेंगे। समांतर रेखाएं हों, अब आगे समझिएगा, समांतर रेखाएं हों तो ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू। फिर से हमें वही बात समझनी है कि ए वन बटे A two, A one A two का अनुपात बराबर होना चाहिए बी वन बी टू के अनुपात के। तो x के गुणांक में हम अगर दो से गुणा कर दें तो y में भी दो से ही गुणा करनी पड़ेगी। प्रश्न में कह रहा है ना कि इनका अनुपात बराबर है, तो हमने मान लिया दो से गुणा कर दी तो चार एक्स तीन दूनी छः वाई, और फिर सी वन सी टू बराबर नहीं, वो दो से गुणा नहीं करनी, बाकी किसी से भी कर दीजिए। तो हम कहते गुणा कर ही नहीं रहे, एक से गुणा कर दी, माइनस आठ बराबर जीरो। ठीक है, और कोई भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, अनंत एग्जाम्पल इसके हैं, आंसर ना मिलाएं बिल्कुल भी, अपनी मर्जी से भी आप किसी भी संख्या से गुणा कर सकते हैं।
संपाती रेखाएं हों। तो संपाती का प्रतिबंध लिख लेते हैं यहाँ पर, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। ठीक है, अब देखिए, अब ए वन ए टू का अनुपात बराबर है बी वन बी टू के अनुपात के और बराबर है सी वन सी टू के अनुपात के। तो अगर हम ए में दो से गुणा कर देते हैं, अब दो से क्या तीन से कर देते हैं क्योंकि बार बार दो दो ले रहे हैं, तीन दूनी छः एक्स, तीन तिया नौ वाई। अगर ए वन ए टू का अनुपात बी वन बी टू बराबर है तो सी वन सी टू का भी अनुपात बराबर होना चाहिए, यानी माइनस आठ में भी उसी संख्या से गुणा करेंगे, आठ तिया चौबीस बराबर जीरो। क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग ऐसे लगा सकते हैं और इसके कई एग्जाम्पल हैं। आप ये ना सोचें कि यही आप लिखेंगे, आप पेपर में कोई भी लिख सकते हैं। तो अब हम लोग चल देते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। अब देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर दस में, समीकरण x minus Y plus एक बराबर जीरो और three x plus two y minus बारह बराबर जीरो का ग्राफ खींचिए। एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब आप यहाँ देखेंगे कि x minus Y plus एक बराबर जीरो, इसे समीकरण नंबर एक मान लीजिए, और three x plus two y minus बारह बराबर जीरो, इसे समीकरण नंबर दो मान लीजिए। अब समीकरण एक और दो आपने मान लिया है तो समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर, तो भैया समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में लिखने पर लिखेंगे तो x का मान निकाल लेंगे यहाँ से, क्या बन जाएगा y minus एक। सारणी बना लेते हैं,
जो जैसे ये पढ़ाने चालू होते हैं नहीं समझ में
ये x ये y, y का मान जीरो रख देंगे, x का मान माइनस एक, y का मान एक रख देंगे, x का मान जीरो हो जाएगा। बिंदु क्या प्राप्त हो जाएंगे हमको, बिंदु प्राप्त हो जाएंगे माइनस एक कामा जीरो और
समझ गई मैं।
जीरो कामा एक। अब देखिए समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर लिखने पर तो लिखेंगे तो y का मान निकाल लेंगे यहाँ से, या x का ही निकाल लीजिए। x बराबर बारह माइनस दो वाई बटे तीन, ठीक है, माइनस का बारह उधर प्लस में गया, टू वाई माइनस में, गुणे की चीज़ बटे में। सारणी क्या बनी है, ये x है ये y है। अगर हम y का मान जीरो पुट कर दें तो x का मान हमको चार मिल जाएगा, और अगर हम y का मान यहाँ पर तीन रख दें तो दो तीन छः, बारह में से छः गए छः, तीन दूनी छः, ठीक है, या हम छः रख दें, सीधे सीधे छः रख देते हैं, y का मान छः रख देते हैं तो x का मान जीरो। तो बिंदु प्राप्त होंगे चार कॉमा जीरो और जीरो कॉमा छः। क्लियर है?
चलिए अब हम बना लेते हैं इसका ग्राफ, क्योंकि बिंदु हमारे क्लियर हैं। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले हम एक्स अक्ष और वाई अक्ष खींचेंगे। तो ये हो गया हमारा वाई अक्ष, ये हो गया हमारा एक्स अक्ष, ये एक्स, ये एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश। सबसे पहला बिंदु देखेंगे माइनस एक कामा जीरो, तो एक्स पर चले माइनस एक, वाई पर चले जीरो, ये आ गया। और फिर ये वाला बिंदु चलेंगे, एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले एक, ये आ गया। तो ये दो बिंदु हमको यहाँ मिले हैं। यहाँ से हम रेखा खींचेंगे अपनी। अब दूसरी रेखा खींचेंगे चार कॉमा जीरो, जीरो कॉमा छः, तो एक्स पर चले चार, वाई पर चले जीरो, एक दो तीन चार, ये बिंदु मिल गया। फिर एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले छः, एक दो तीन चार पाँच और ये रहा छः। ठीक, तो अब यहाँ से एक रेखा खींचेंगे ये, तो यहाँ पर बिंदु हमारे क्या बनेंगे जाकर, ये बिंदु तो हमको मिल गया है माइनस एक कामा जीरो, ये बिंदु तो हमारे पास है चार कॉमा जीरो, और जब आप ग्राफ पेपर पे ये बिंदु पाएंगे तो ये आपको मिलेगा दो कॉमा तीन, लेकिन जब आप ग्राफ पेपर पे बनाएंगे तब, ठीक है। ऐसे आपको पता करना है तो दोनों रेखाओं को हल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये त्रिभुज का ए बी सी, अब प्रश्न में कह रहा है एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष ये आपका है, और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। अब इसे हमें छायांकित कर देना है, तो छायांकित यहाँ हम लोग कर देते हैं,
जय बोले।
यहाँ पर छायांकित कर देते हैं इसे,
जय बोले।
ठीक है। तो ये हमारा त्रिभुजाकार पटल है जिसके शीर्षों के निर्देशांक हमको मालूम है, ए बी सी शीर्ष हैं जिनके निर्देशांक दो कामा तीन, माइनस एक कामा जीरो और चार कामा जीरो हैं। इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। समीकरण दे रखे हैं टू एक्स प्लस वाई बराबर चार, ये समीकरण नंबर एक है, और समीकरण नंबर दो क्या है, टू एक्स माइनस वाई बराबर चार, ये समीकरण नंबर दो है। समीकरण फर्स्ट को ग्राफी रूप में
अच्छा ये ऊपर पड़ेगा।
लिखने पर,
नहीं, वो घुमा कर कमर के नीचे नहीं।
तो ग्राफी रूप में लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, y बराबर चार माइनस टू एक्स
शाबाश। ना बनो नीचे।
सारणी।
हाँ, हिलाती नहीं।
x है y है, तो ये सारणी हो गई। यहाँ x और y हमने लिख दिया। अब देखिए x का मान हम पुट करेंगे, x का मान हम कितना रख दें जीरो, तो y का मान चार, और x का मान अगर हम दो रख दें तो y का मान जीरो। तो हमको बिंदु क्या मिल गए, हमको बिंदु मिल गए जीरो कॉमा चार और दो कॉमा जीरो। समीकरण सेकंड को ग्राफी रूप में लिखने पर अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, y का मान निकाल लेंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस का y बराबर चार माइनस टू एक्स, y बराबर टू एक्स माइनस चार। अब बना देंगे सारणी। सारणी में क्या आ जाएगा, एक्स वाई। जब x का मान जीरो रख देंगे तो y का मान माइनस चार, और जब x का मान दो रख देंगे तो y का मान जीरो। बिंदु क्या प्राप्त होंगे, जीरो कॉमा माइनस चार और दो कॉमा जीरो। अब हम अपना ग्राफ बना लेते हैं। सबसे पहले खाना भैया बन रहा है, सीटी पर सीटी आ रही है, तो ये बन गया आपका वाई अक्ष। थोड़ा सीधा बनाते हैं, ठीक है। ये बन गया एक्स अक्ष, x x dash y y dash. और बिंदुओं की बात करेंगे तो सबसे पहले जीरो कॉमा चार, एक्स पर चले जीरो, वाई पर चले चार, एक दो तीन चार, ये मिल गया। फिर एक्स पर चले दो, वाई पर चले जीरो, एक दो।
ठीक है, अब ये बन गया। अब इस बिंदु को देखते हैं, x पर चले जीरो, y पर चले माइनस चार, एक दो तीन चार, ये बिंदु आ गया। और ये चले दो कामा जीरो, वो तो यहाँ से निकालना ही निकालना है। तो अगली रेखा यूं जाएगी। अब देखिए ये हमारे त्रिभुज बन गया। अब इस त्रिभुज में इसको कह रहा है कि वाई अक्ष से बने त्रिभुज वाले शीर्ष के वाई अक्ष से बने सॉरी बनने वाले त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक लिखिए, साथ ही इस त्रिभुज का क्षेत्रफल भी ज्ञात करिए। तो शीर्ष तो आपको मालूम है ये है दो कॉमा जीरो और ये है जीरो कॉमा चार, ये है जीरो कॉमा माइनस चार। इस बिंदु को हम ए कहेंगे, इसको बी कहेंगे, इसको सी कहेंगे। ये हमारा त्रिभुज है, हम यहाँ पर छायांकित कर दे रहे हैं इसको।
इतना ज्यादा जो है।
ये हमारा यहाँ पर त्रिभुज बन गया है।
ठीक है, क्लियर है। तो ये जो छायांकित भाग दिख रहा है यही हमारा है क्या, त्रिभुज। अब हम क्या करेंगे, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हमको चाहिए, तो हमें क्षेत्रफल निकालने के लिए इस त्रिभुज का बेस यानी ए सी चाहिए, जो ऊपर है प्लस चार, नीचे है माइनस चार। तो टोटल डिस्टेंस की बात अगर हम करेंगे तो ये आठ हो जाएगी। और अगर हाइट की बात करेंगे तो इसकी हाइट ये है, ये देखिए हाइट है ये। अगर ये बेस हो जाए, आधार की संगत ऊंचाई लेते हैं तो आधार के संगत ऊंचाई हमारी कितनी है, दो है। क्लियर है। अब देखिए इसकी ऊंचाई हम यहाँ से ऐसे लिख देते हैं, यहाँ लिख देते हैं दो और ये। अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल यहाँ पर लिख देंगे हम लोग, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर आधार गुणे ऊंचाई, आधार कितना है ए सी, ऊंचाई कितना है बी पी, इसको पी लिख सकते हैं यहाँ पर, बी पी बटे दो। ए सी का मान आठ है, बी पी का मान दो है, दो से दो कट गया, आंसर आ गया आठ मात्रक स्क्वायर। क्लियर है। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं बढ़िया से समझ में आ गया होगा। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बारह, के के किस मान के लिए निम्नलिखित समी रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है। Two k minus one into x plus k minus one into y बराबर टू के प्लस वन। अब क्या करेंगे, three x plus y minus एक बराबर जीरो, समीकरण number first, two k minus one into x k minus one into y minus two k plus one बराबर जीरो। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, ए वन का मान कितना है तीन, बी वन का मान एक, सी वन का मान माइनस एक, ए टू का मान two k minus one, B two का मान के माइनस वन और सी टू का मान माइनस का टू के प्लस वन। अब हम लिखेंगे, चूँकि रेखा के कोई हल नहीं है, समीकरणों का कोई हल नहीं है, इसलिए ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू। ये तो आपने फार्मूला याद कर रखा है, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू। वैल्यू पुट कर देंगे, सारे मान हमको मालूम है। ए वन का मान तीन, ए टू का मान two k minus one, B one का मान एक, बी टू का मान k minus one not equal to minus एक माइनस का टू के प्लस वन। तो इक्वल वाले हम लोग ले लेंगे, तो ये दोनों बराबर कर देंगे, तीन ब्रैकेट में के माइनस एक बराबर एक ब्रैकेट में टू के माइनस एक, थ्री के माइनस थ्री बराबर टू के माइनस एक, Three k minus two k बराबर माइनस एक प्लस तीन के बराबर दो। तो अगर के का मान आप दो पुट कर देंगे तो समीकरण का कोई हल नहीं होगा। क्लियर है? तो इस तरीके से हम इसको लगा सकते हैं। चल देते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर लिख देते हैं, इम्पॉर्टेंट डाल देते हैं आपके लिए, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। और क्वेश्चन नंबर बारह के बाद हम लोग चलेंगे तेरह पर। ए और बी के किन मानों के लिए अपरिमित रूप से अनेक हल हैं? तो two x plus three y बराबर सात और a minus b x a plus b into y बराबर three a plus b minus two. चलिए अब क्या करेंगे, two x plus three y minus सात बराबर जीरो, समीकरण नंबर एक, a minus b into x plus a plus b into y minus, ये पूरा पद माइनस में उठकर यहाँ ले आइए ब्रैकेट में लिखकर three a plus b minus two बराबर जीरो। ये बात ध्यान रखना, बच्चे क्या करते हैं इसको उठा के इधर ले आते हैं, ब्रैकेट नहीं लगाते, क्वेश्चन गलत हो जाएगा आपका, क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा, ये बात जान लीजिए। या तो ब्रैकेट लगाइए या तो सभी पदों के चिन्ह बदल कर इधर लाइए, और वो भी झंझट है, उसमें भी बच्चे गलती करते हैं। मैं अक्सर कॉपी चेक करता हूँ तो मुझे गलती इसको इधर लाने में ही बच्चे गलती ऊपर ही कर देते हैं, जीरो मिलता तुरंत, एक नंबर भी नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि पहली लाइन में ही गलती कर देना, इसका मतलब क्वेश्चन आपका जीरो। अब यहाँ पर गुणांकों को ले लेंगे, क्योंकि स्मॉल ए बी प्रश्न में चल रहे हैं, तो हम कैपिटल ए वन की बात करेंगे दो, कैपिटल बी वन की बात करेंगे तीन, कैपिटल सी वन की बात करेंगे माइनस सात, ए टू की बात करेंगे a minus b, b two की बात करेंगे a plus b, और सी टू माइनस ब्रैकेट में three A plus B minus two. अब लिखेंगे चूंकि अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, चूंकि समीकरणों के अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, इसलिए ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। माइनस से माइनस कट गया। यहाँ पर भी अब देखो, यहाँ पर दो लोगों की तुलना करेंगे। सबसे पहले इन दोनों पार्टों की तुलना कर लेंगे, फिर इन दोनों की तुलना कर लेंगे। क्लियर है? तो दो बटे ए माइनस बी बराबर तीन बटे ए प्लस बी, दो ब्रैकेट में ए प्लस बी, तीन ब्रैकेट में A minus B. Two A plus two B बराबर three A minus three B, two A minus three A बराबर माइनस का थ्री बी माइनस का टू बी, माइनस का ए बराबर माइनस का फाइव बी, माइनस से माइनस कट गया, ए बराबर फाइव बी। समीकरण नंबर एक। अब इन दोनों की तुलना करेंगे, तीन बटे ए प्लस बी, यहाँ तो नहीं तथा आएगा, और सात बटे Three a plus b minus two, इसको इधर बुला लेंगे। तीन ब्रैकेट में three a plus b minus two, सात ब्रैकेट में a plus b, nine a plus three b minus six, seven a plus seven b, now A minus सात ए प्लस का थ्री बी, ये इधर आ जाएगा माइनस का सेवन बी बराबर छः। नौ ए में से सात ए चला जाएगा तो क्या आएगा, टू ए माइनस चार बी बराबर छः। ए का मान रख दो पाँच बी, दो ब्रैकेट में ए का मान पाँच बी बराबर छः, पाँच दूनी दस बी माइनस चार बी बराबर छः, छः बटे छः, छः से छः कट गया एक। बी का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, समीकरण फर्स्ट में बी का मान रखने पर तो ए बराबर फाइव बी है, बी का मान एक, तो पाँच कम पाँच, ए का मान कितना आ गया, अतः ए बराबर पाँच बी बराबर एक। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज थ्री बी के साथ।